हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं irb infrastructure की। क्विकली एनालिसिस देख लेते हैं, चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो यहाँ आप देख रहे होगे स्टॉक में आज बहुत अच्छी तेज़ी देखने को मिली है और स्टॉक में बुलिश मोमेंटम के साथ ऊपर ट्रेंड चैनल के अंदर री एंट्री पाई है स्टॉक ने। और यहाँ पे आप देखेंगे ये एक साइडवेज हो गया था स्टॉक, यहाँ तक सही चला, इधर तक रिटर्न्स भी अच्छा है, 39 भी लास्ट टाइम गया था कुछ ही दिन पहले, और इसका साइडवेज था। अब फिर से स्टॉक में एक बुलिश मोमेंटम देखने को मिला है। और यहाँ पे आप देखोगे आज जो स्टॉक था वो न्यूज़ ड्रिवन था। यहाँ पर जो न्यूज़ थी वो थी India's IRB infrastructure at record high as November toll collection rises. तो यहाँ पे आप देखेंगे highways infrastructure, infrastructure developer says November toll collection rose 19.4% year on year to 4.37 billion rupees. इसी वजह से आपको ये स्टॉक भागता हुआ देखने को मिला है आज में। और यहाँ पे एनालिस्ट भी इसकी बाइंग रेटिंग लगा रहे हैं, क्योंकि आप देखेंगे चैनल के अंदर एंट्री हो चुकी है फाइनली स्टॉक की। और यहाँ से अब जो आंकड़े रहेंगे ऊपर की दिशा में वो 44 रुपीज़ तक तो जाएंगे ही जाएंगे। इसी वजह से ये बुलिश मोमेंटम देखने को मिला है और एनालिस्ट की रेटिंग्स भी बाय में तब्दील हो चुकी हैं, क्योंकि पहले ये हर्डल था, यहाँ से अगर रिवर्सल देता तो फिर से यहीं इसी चैनल में आता और नीचे यहाँ कहीं सपोर्ट लेता, बट ये टूट गया हर्डल और ऊपर जा रहा है अब स्टॉक। तो अब आपको कुछ बता रहा हूँ, वो नोट करिएगा। यहाँ पे आप देखेंगे सेलर्स का एरिया यह देखने को मिला है अपन को 40.95 के ऊपर स्टॉक नहीं जा पाया फाइनली, और नीचे ही क्लोजिंग की है यहाँ पे 39.90। यहाँ से बुलिश मोमेंटम देखने को मिला है 38.80 से अच्छा चला, गैप अप ओपनिंग हुई थी स्टॉक में, इसके बाद सही निकला है। तो मंडे को जो अपने पहले टारगेट रहेंगे वो रहेगा यही वाला टारगेट 41 रुपीज़ का। 41 जब सस्टेन करेगा तो अपन बड़े टारगेट नहीं जाने वाले हैं कोई, क्योंकि स्टॉक छोटा है। तो 42 रुपीज़ का टारगेट रहेगा पहला अपना इसी दिशा में। 42 के बाद इसी दिशा में फिर 43 का टारगेट रहेगा, क्योंकि स्टॉक ऐसे ही चलने वाला है। और इन्हीं लेवल्स के साथ साथ स्टॉक आपको ऊपर 44 रुपीज़ तक के टारगेट दिखाएगा। एक एक पॉइंट के अपने टारगेट हैं, एक एक पॉइंट में ही कवर अप होना है। और यहाँ पे अगर सपोर्ट की बात कर लें, by any means stock fall दिखाता है तो पहला सपोर्ट यहाँ से दिखाएगा 39.35 एक सपोर्ट रहेगा, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, नीचे नहीं जाना चाहिए। और दूसरा सपोर्ट अपना रहेगा यहाँ पे 38.85, यहाँ पे जो आज यहाँ से बुलिश मोमेंटम था। तीसरा सपोर्ट इसी दिशा में अपना रहेगा 35.45। वैसे इसमें मेरी भी होल्डिंग्स थी, आज मैंने कुछ होल्डिंग्स अपनी क्लियर करी हैं। मेरी काफ़ी लो पे बाय था, यहाँ कहीं पे बाय था मेरा 35 से, तो आज मैंने ऑलमोस्ट 40 के आसपास इसको सेल ऑफ किया था और वहाँ से कुछ होल्डिंग्स मैंने निकाल दी हैं, बाकी अब आगे बेचूंगा। तो सही चल रहा है स्टॉक और परफॉर्मेंस स्टॉक की सही रहने वाली है ऊपर की दिशा में। और बस एक चीज़ नोटिस करिएगा, क्योंकि निफ्टी ऑल टाइम हाई है और वहाँ से अगर आप कोई रिवर्सल बनता है निफ्टी का, थोड़ी अनस्टेबिलिटी आती है अगर निफ्टी में, तो रिवर्सल्स के chances majority of the stocks में आपको देखने को मिलेंगे। पैनिक सेलिंग होती है तो थोड़ा संभल के रखिए, इसीलिए ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगा के रखिए। नो डाउट आपका स्टॉक ट्रेलिंग स्टॉप लॉस में निकल जाए, बट कहीं ना कहीं आपके रिटर्न्स बिगड़ने से बच जाएंगे और आप स्टॉक फंसने से कहीं ना कहीं रुक जाएगा, क्योंकि निफ्टी जितनी तेज़ी से भाग रहा है अब, तो एक correction in and around the corner ही है अगर निफ्टी में, तो छोटा सा ही करेक्शन अभी दिखाएगा निफ्टी फिर से।
तो होपफुली यहाँ मैंने सारी चीज़ें कर दी, बता दी हैं, सपोर्ट्स भी बता दिए और आपको रेजिस्टेंस भी क्लियर कर दिया आईआरबी में। बाकी आईआरबी का पोटेंशियल बहुत सही है, स्टॉक सही रिटर्न्स निकाल रहा है। आप अगर ऑलमोस्ट इस स्टॉक को पकड़ें यहाँ से अगस्त से ये स्टॉक अगर कैप्चर करें तो स्टॉक अभी तक आपको 59 से 60 परसेंट के रिटर्न्स निकाल चुका है, तो कोई कमी नहीं है स्टॉक में। और यहाँ से अगर इस लेवल से पकड़ें इसको अक्टूबर ही से, तो अभी तक आप देखेंगे 31 परसेंट के रिटर्न्स ऑलरेडी आ चुके हैं। तो स्टॉक सही चल रहा है और ऊपर तक जब जाएगा इस लेवल से जहाँ पे आज है, तो यहाँ से आप देखेंगे अपने 11 से 12 परसेंट के रिटर्न्स फिर से निकल के आने वाले हैं। तो ऐसे चलेगा स्टॉक, समझदारी से काम लीजिएगा, पैनिक सेलिंग मत कर दीजिएगा, कोई भी ट्रेलिंग स्टॉप लॉस ज़रूर लगाइएगा। वीडियो यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.